अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my YouTube channel touch of Zaika. आज मैं आपके साथ chicken shawarma की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आइए बनाने स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी बोनलेस चिकन लिया है और उसको पतले पतले पीस में इस तरीके से कट कर लिया है मैंने। अब हम इसके अंदर वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी और वन टीस्पून मैं इसके अंदर विनेगर ऐड करूँगी और इसको फिर हाथों की मदद से मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी ताकि जो हमने ये चीज़ें डाली हैं अच्छी तरीके से हमारे चिकन में इसका फ्लेवर आ जाए। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद मैं इसको ढककर आधे घंटे के लिए रख दूँगी ताकि जो मैंने काली मिर्च और विनेगर डाला है वो मेरे चिकन में अच्छी तरीके से आ जाए। अब मैं आटा तैयार कर लेती हूँ। यहाँ पे मैं हाफ़ के जी गेहूँ का आटा लूँगी और हाफ़ के जी मैं इसमें मैदा लूँगी। गेहूँ का आटे का इस्तेमाल मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये मैदे की रोटी जो है वो थोड़ी ठंडी होने के बाद बहुत टाइट हो जाती है, तो गेहूँ के आटे से ये थोड़ी सॉफ्ट हो रहेगी। अब मैं इसके अंदर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दूँगी और मैंने यहाँ वन टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है और टू टेबल स्पून मैंने दही ऐड की है इसके अंदर। दही से हमारी रोटी में सॉफ्टनेस पैदा होगी और अब मैं इसको हाथों की मदद से अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और हम डो बनाने के लिए इसमें गर्म पानी का यूज़ करेंगे। वो तो ज़्यादा थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मेरा डो तैयार हो चुका है, मैं दिखा देती हूँ। देखिए किस तरीके से है। इस तरीके से हमको सॉफ्ट रखना है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे आधे घंटे के लिए ढककर रख दूँगी। अब मैं अपना चिकन चेक कर लेती हूँ और इसमें बाकी के मसाले ऐड कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून गरम मसाला ऐड किया है। अब मैं इसके अंदर वन फोर टी स्पून दालचीनी का पाउडर ऐड कर दूँगी और वन टीस्पून मैं इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड कर दूँगी।
अब मैं टू टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च और हरा धनिया को क्रश कर लिया है और ये भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। हम इसका पेस्ट नहीं बनाएंगे, इसे क्रश करके डालेंगे तो इसका फ्लेवर अलग आएगा। अब मैंने इसके अंदर टू टेबल स्पून दही ऐड किया है और वन टीस्पून मैं लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूँगी और इसे हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद इसे मैं आधे घंटे को ढककर रख दूँगी ताकि जो भी मैंने मसाले मिलाए हैं इसमें वो चिकन में अच्छी तरीके से उनका फ्लेवर आ जाए। अब हमारे चिकन को रखे हुए आधा घंटा हो चुका है तो अब मैंने यहाँ पे तवा रख दिया था, इसमें मैं टू टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। अगर आपके पास ग्रिल पैन है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप नॉर्मली किसी तवा या कोई नॉर्मल पैन में बना सकते हैं। अब मैं इसमें सारे चिकन के पीस जो है वो डाल दूँगी वन बाय वन। इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से सिक जाए और इस पर गोल्डन कलर आ जाए। जब तक ये हमारा सिक रहा है तब तक हम गार्लिक सॉस तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने सौ ग्राम सफ़ेद तिल लिए हैं। अब मैं इसके अंदर छः से सात लहसुन की कलियाँ ऐड कर दूँगी। अब मैं इसके अंदर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दूँगी और एक गिलास मैंने इसके अंदर दूध ऐड किया है। अब मैं इसका पेस्ट तैयार कर लूँगी। इसके बाद अब मैं इसमें two tablespoon refined oil add करूँगी और फिर इसका पेस्ट बना लूँगी। यहाँ पे मिक्सी के जार का मैंने ऊपर का जो ढक्कन होता है उसको खोलकर मैं थोड़ा थोड़ा करके रिफाइंड इसके अंदर डालती जाऊँगी और इसका पेस्ट बना दूँगी। अब मैं चेक कर लेती हूँ कि मेरी सॉस किस तरीके से बनी है। ये देखिए, अभी थोड़ी पतली हो रही है। अब इसको गाढ़ा करने के लिए मैं इसमें ब्रेड ऐड करूँगी। ब्रेड का ब्राउन पार्ट मैंने हटा दिया है, इसका वाइट पार्ट यूज़ करूँगी मैं और इसको हाथों से तोड़कर अपनी सॉस में डाल दूँगी और इसको मैं दोबारा से पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए, मैं दिखा देती हूँ हमारी सॉस में कितनी अच्छी थिकनेस आई है। अब हम अपना चिकन चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा जिस कलर का हमें चाहिए था उस कलर का सिक चुका है। अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे, दूसरी साइड से भी हम गोल्डन कलर का सेकेंगे। चिकन दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सिक चुका है तो अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी।
अब मैंने तवे पे टू टेबल स्पून ऑयल डाला था और इसमें मैंने वन मीडियम साइज़ प्याज जो स्लाइस करके पहले ही रखी थी मैंने इसके अंदर ऐड कर दी है और इसको हम कुछ देर फ्राई करेंगे। और फ्राई करने के बाद मैं इसके अंदर जो वन मीडियम साइज़ टमाटर जो मैंने पहले ही कट करके रखे थे वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी। अब मैं इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लूँगी। अब मैंने इसके अंदर वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। अब मैं काली मिर्च के पाउडर को डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी और इसको दो मिनट के लिए फ्राई करूँगी। दो मिनट के बाद मैं इसके अंदर चिकन ऐड कर दूँगी और इसको अच्छी तरीके से चम्मच से हम ऊपर नीचे करके चला लेंगे ताकि प्याज, टमाटर और चिकन ये आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। और हम इसी तरीके से चला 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 कर इसको दो मिनट के लिए पकाएंगे। थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये प्याज और टमाटर का फ्लेवर हमारे चिकन के अंदर अच्छे से आ जाए। यह मैंने आटे की लोई बनाकर तैयार कर ली है। अब हम पराठा बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने आटे की एक लोई ली है। ओह, मैं अपनी ट्रे तो हटाना भूल ही गई। मैं अपनी ट्रे हटा देती हूँ, जगह कम पड़ रही है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा मैदा डालूँगी और इस पे मैं अपनी रोटी को बेल लूँगी। हम किसी भी शेप की बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं गोल शेप दूँगी इसकी। हमने जो इसके अंदर आटा डाला है, इसकी वजह से ये हमारी रोटी जो है बहुत अच्छी तरीके से बिल जाएगी। और हम अपनी रोटी को तवे पे डाल देंगे और इसको दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सेक लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से फूली फूली रोटी बन रही है हमारी। अब हमारी रोटी जो है दोनों तरफ से सिक चुकी है। अब मैं अपनी रोटी को निकाल लूँगी। अब इसी तरीके से हम सारी रोटियां बनाकर सेक लेंगे। अब मैं यहाँ चिकन चेक कर लेती हूँ अपना। यहाँ मेरा चिकन भी हो चुका है, तो मैं चॉपर पे अपना चिकन सारा निकाल लूँगी। और मैंने हरा धनिया जो है पहले से कट करके रखा था, वो मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। और अब चाकू की मदद से हम इसको चॉप करेंगे। इसको हम बहुत छोटे-छोटे पीस में कट करेंगे। जैसे कट होता रहेगा हम इसकी जगह चेंज करते रहेंगे, ऊपर नीचे करते रहेंगे और इसके हम छोटे-छोटे पीस कर लेंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से हमें छोटे-छोटे पीस चाहिए। ये देखिए यहाँ पे मेरे चिकन के छोटे-छोटे पीस हो चुके हैं जिस तरीके से मुझे चाहिए थे।
आइए अब अपना shawarma बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने रोटी ली है और इस पर गार्लिक सॉस को डाल दिया है। जितने आपको पसंद हो उतनी आप इस पर सॉस लगा सकते हैं, ज़्यादा या कम। मुझे ज़्यादा पसंद है तो इसलिए मैं इसमें ज़्यादा सॉस का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हमने जो फिलिंग तैयार करी है वो इसके अंदर लगा देंगे। आपको जितना पसंद हो कम या ज़्यादा आप इसके अंदर रख सकते हैं। अब हम इसको रोल बना लेंगे, टाइट सा करके हम इसका रोल तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से टाइट करेंगे, नहीं तो अगर लूज़ रखेंगे हम तो ये खुल जाएगा। ये देखिए टाइट करके हमने इसका रोल तैयार कर लिया है। अब चाहे तो इसको इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं, नहीं तो इसे बीच में से दो तीन पार्ट में कट करके सर्व कर सकते हैं। मैंने इसको फुल लिया है और ये देखिए यहाँ पे मेरा shawarma जो है बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको गार्लिक सॉस के साथ, मेयो के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।